हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे मध्य प्रदेश व्यापम परीक्षाओं में पूछे गए सामान्य अध्ययन के प्रश्नों के लिए 30 महत्वपूर्ण प्रश्न क्वेश्चन आंसर जानेंगे। और यह दोस्तों इस यह वीडियो का सातवां भाग है व्यापम परीक्षा में पूछे गए सामान्य अध्ययन के प्रश्न का। ऐसे ही भाग छः तक हम तीस तीस करके बहुत से क्वेश्चन जान चुके हैं जो व्यापम परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। यह भाग सात में भी हम तीस क्वेश्चन जानेंगे। तो दोस्तों, यह क्वेश्चन हमारी व्यापम परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे क्योंकि यह बार बार दोहराए भी जाते हैं और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, पर्यावरण में मुख्यतः किसके बढ़ने से ग्रीन हाउस प्रभाव होता है? तो वह कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बढ़ने के कारण। अगला प्रश्न है, महाभारत का मूल नाम क्या है? तो वह है जय संहिता। अगला प्रश्न है, भारतनाट्यम आरंभ हुआ तो यह हुआ था तमिलनाडु से आरंभ। हिंडोला महल जिसे झूला महल भी कहते हैं, हिंडोला महल जिसे झूला महल भी कहते हैं, मध्य प्रदेश में कौन से जिले में स्थित है? तो यह धार जिले में स्थित है। कौन सी साड़ी है जो मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती है? तो वह है पोचामपल्ली साड़ी जो मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती है, मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती, जबकि चंदेरी, महेश्वरी, बाघ प्रिंट आदि मध्य प्रदेश में निर्मित होती हैं। अगला प्रश्न है, कौन वो व्यक्ति है जो लुम्बिनी में पैदा हुआ था और शुद्धोधन तथा माया का पुत्र था? तो इसका आंसर है गौतम बुद्ध। तो पाँच सौ सड़सठ ईसा पूर्व लुम्बिनी में शाक्य कुल में सिद्धार्थ ना सिद्धार्थ का जन्म हुआ और ज्ञान प्राप्ति के बाद यही गौतम बुद्ध कहलाए। और गौतम बुद्ध के पिता शुद्धोधन तथा माया, उनकी जो माता थी वह थी महामाया। अगला प्रश्न है, पश्चिम केंद्रीय रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है? तो यह है जबलपुर में। कौन भारत का स्पाइस गार्डन है? तो यह है केरल। तो भारत का स्पाइस गार्डन या मसाले का बगीचा केरल को कहते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा खेल मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है? ये कई बार पूछा जाता है। तो यह है मलखम्ब। तो मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखम्ब है। सॉरी दोस्तों, ये मलखान गलत टाइप हो गया है, यह है मलखम्ब, मलखम्ब है। और इस ऐसी राज जो इसके लिए जो राजकीय खेल है वह 2013 में घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, आर एच फैक्टर शब्द को हम किस के संबंध में सुनते हैं? तो आर एच फैक्टर हम रक्तचाप के संबंध में सुनते हैं। तो आर एच फैक्टर का संबंध रक्त आधान से है और आर एच फैक्टर की खोज की थी लैंड स्टीनर ने।
अगला प्रश्न है, किस भारतीय प्रधानमंत्री की मृत्यु ताशकंद में हुई थी? तो यह लाल बहादुर शास्त्री। तो 1965 में ताशकंद समझौते के समय भारतीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी है? यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है व्यापम में, तो यह है आलम आरा। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए किस राष्ट्रीय कवि ने फ्रेंच शासित पौंडीचेरी, जिसको पुदुचेरी कहते हैं, का पलायन किया था? तो यह थे सुब्रमण्यम भारती। अगला प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन में प्रत्यक्ष रूप से संलग्न सक्रियतावादी या सक्रियतावादी का नाम बताना है, तो वह कौन थे? तो वह थे मेघा पाटकर। अगला प्रश्न है, भारत में दिए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार क्या है? तो वह है भारत रत्न। तो भारत में दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न है, जिसकी स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई और सर्वप्रथम भारत रत्न डॉक्टर राधाकृष्णन सर्वपल्ली को प्राप्त हुआ। अगला प्रश्न है, किस स्वतंत्रता सेनानी को देशबंधु के नाम से जाना जाता है? तो वह है चितरंजन दास। अगला प्रश्न है, भारत का मुख्य भारतीय अंतरिक्ष प्रक्षेपण स्थल कहाँ है? तो वह है श्रीहरिकोटा। अगला प्रश्न है, नई दिल्ली स्थित विश्व प्रसिद्ध बहाई मंदिर को किस फूल के आकार में ढाला गया है? डाला गया है तो वह है कमल की आकृति के फूल में, कमल के फूल की आकृति में इस मंदिर को ढाला गया है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस स्थान में मियां तानसेन की समाधि है? तो इनकी तानसेन की समाधि है ग्वालियर में। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में मियां तानसेन की समाधि है और साथ ही ग्वालियर में लक्ष्मीबाई तथा मोहम्मद गौस की भी समाधि है। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य कालीन की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है? तो वह राज्य है जम्मू एंड कश्मीर। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में स्थित मलाजखंड खदान से कौन सी धातु निकाली जाती है? तो ये भी कई बार पूछा जा चुका है, तो तांबा। अगला प्रश्न है, चंडीगढ़ की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो यह की थी ली कोर्बुजिए ने, ली कोर्बुजिए। अगला प्रश्न है, निंदनीय भोपाल गैस त्रासदी के लिए कौन सी कंपनी जिम्मेदार थी? तो वह थी यूनियन कार्बाइड कंपनी। तो 2-3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुई भोपाल गैस त्रासदी के लिए यूनियन कार्बाइड जिम्मेदार था, जिस और इससे मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। अगला प्रश्न है, 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन की प्रस्तावना में कौन से दो शब्द जोड़े गए? तो वह थे समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो वह है कान्हा किसली। तो मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा उद्यान जो है वह कान्हा किसली है। यह मंडला जिले के 940 किलोमीटर क्षेत्रफल में विस्तृत है या फैला हुआ है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में किस अवसर पर बाम्बुलिया गीत गाए जाती हैं? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश में बसंत पंचमी, शिवरात्रि, मकर संक्रांति के अवसर पर बाम्बुलिया गीत गाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, किस केंद्रीय मंत्रालय ने प्रधानमंत्री सड़क योजना का आरंभ किया था? तो वह थी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? तो यह है भारत का उच्चतम न्यायालय। अगला प्रश्न है, बोलियों में से कौन मध्य प्रदेश की बोली नहीं है? तो वह है मैथिली, क्योंकि जो मैथिली बोली है वह बिहार की बोली है। और अंत में आखिरी प्रश्न है, कौन सा अक्ष भारत से होकर गुजरता है? तो वह है कर्क रेखा, जो भारत को दो भागों में विभाजित करती है और यह भारत के आठ राज्यों को काटती है। तो दोस्तों ये थे व्यापम में पूछे गए तीस महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। ऐसे ही अगले भाग में इस वीडियो के हम अन्य तीस महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर को भी जानेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.